तीन खास सहयोगी हमारे इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दो सहयोगी अयोध्या से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारे साथ शिल्पी हैं और गुंजन है, और साथ ही साथ दिल्ली से नीतू हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। अयोध्या के तमाम रंग हम लगातार देख रहे हैं, लेकिन जरा दिल्ली में किस तरीके से उत्साह और उत्सव का माहौल है, नीतू जरा दिखाइए तस्वीरें। तैयारी हो रही है यहाँ पर भी दीपोत्सव की।
नवजोत, बिल्कुल एक लाख ग्यारह हजार दिए जो है यहाँ पर जलाए जाएंगे, क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम तो हो गया और इस वक्त मैं कनॉट प्लेस में मौजूद हूँ। दिल्ली का दिल इसे कहा जाता है। हिंदू युवा वाहिनी संगठन इन दियों को जला रही है और मैं एक बार अपने सहयोगी से जरूर कहूंगी कि आपको तस्वीरें दिखाए, क्योंकि मेरी बातों के साथ ये तस्वीरें जब आप देखेंगी तो आपको लगेगा कि वाकई में आज यहाँ पर दिवाली जो है वो मनाई जा रही है। दिए जलाने का जो कार्यक्रम है वो अब शुरू हो गया है, दीपोत्सव शुरू हो गया है। खास बात यह है कि आप देखेंगी कि जय सिया राम, जय श्री राम, सीता राम और ओम के आकार में इन दियों को सजाया गया है। कीर्तन तो चल ही रहा है, साथ में ढोल नगाड़े भी यहाँ पर बजाए जा रहे हैं और लड्डू भी है, यानी जब दिए जलाए जाएंगे तो साथ में लोगों को लड्डू भी बांटे जाएंगे। और सुबह से दिल्ली अगर आप आए आज तो आपको ऐसा
तो ये दिल्ली से तस्वीरें देख रहे थे आप। नीतू के पास हम फिर से चलेंगे, लेकिन अब आपको शिल्पी के पास लखनऊ अयोध्या लिए चलते हैं। शिल्पी, आप जहां पर मौजूद हैं, देखिए आप भी सुबह से ही तस्वीरें दिखा रही हैं। अयोध्या में एक अलग ही धुन नजर आ रहा है, हर कोई राममय है वहां पर। लेकिन इस वक्त अब क्या कुछ हो रहा है, क्योंकि देखिए अब प्राण प्रतिष्ठा हो गई, शाम की क्या कुछ तैयारी है, किस तरह से दिए की रोशनी से जगमगाने वाला है अयोध्या?
देखिए, आज का दिन बहुत विशेष था, तो आज जो सपना लेकर के सोए थे कल और आज उठे थे, जगे थे, उसके बाद जिस तरह से स्थितियां हुई, जिस तरह से प्राण प्रतिष्ठा का भव्य आयोजन हुआ, अब शाम हो चली है। अयोध्या में शाम की रौनक मैं दिखाना चाहूंगी। हालांकि अभी जो लाइटिंग है वो अभी थोड़ी देर बाद दिखेगी, लेकिन पीछे देखिए लता चौक है, यानी लता मंगेशकर की वीणा जो श्रद्धांजलि स्वरूप बनाई गई है वो दिखाई पड़े। इस बीच यहाँ लोगों का गीत संगीत और नृत्य देखिए, ये आम श्रद्धालु हैं जो आए हैं दर्शन करने के लिए और अपनी तरफ से गीत संगीत की भक्ति की सौगात अर्पित करने आते हैं अपने रामलला को। और उत्साह देखिए, क्योंकि ये हनुमान जी का के नाम पर गीत गा रहे हैं, तो आप उन वैसी ऊर्जा, वैसी उत्साह देख पा रहे हैं। तो हम पूछना भी आपसे चाहेंगे, कहाँ से आप लोग आए हैं?
आगरा से।
आगरा से इतने उत्साह से गीत आप ये गा रही है, क्या लग रहा है हनुमान जी आज बहुत प्रसन्न?
हाँ, बहुत प्रसन्न है, मुझे ताकत भी आ रही है, बल भी आ रहा है।
कहने के लिए कोई शब्द नहीं है खुशी के लिए, इतनी ही अनलिमिटेड है, उसका कुछ कह नहीं सकते।
अच्छा, तो सुनाइए आप, हम देख रहे हैं पहले आप किस तरह से मग्न होकर के आप नृत्य कर रही थी, तो सुनाइए।
मैं घुंघरू बांध के नाचे, पाँव में घुंघरू बांध के नाचे, राम जी का नाम इसे प्यारा लागे, राम जी का नाम इसे प्यारा लागे। राम जी ने भी देखो, राम जी पे देखो, इसे खूब पहचाना, छम छम नाचे देखो वीर हनुमाना, छम छम
चलिए शिल्पी, आपके पास लौटेंगे। बहुत ही उत्साह के साथ ये भक्त जो हैं भगवान की भक्ति में लीन तो नजर आ रहे हैं, लेकिन गुंजन से जानते हैं।
हनुमाना, जहाँ जहाँ की।
गुंजन, देखिए आज कितने सालों के बाद राम भक्तों का इंतजार जो है खत्म हो गया। आज रामनगरी अयोध्या में जो है दीपोत्सव होने वाला है और जगमग तो पूरा देश ही है इसके साथ। गुंजन बताइए, आज कहा जा रहा है दस लाख दिए जलाए जाएंगे और सरयू घाट पे भी कोई लेजर शो होने की बात हो रही थी, उसके बारे में हमें जानकारी दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल अदिति, मैं आपको बता दूं सरयू घाट पर ही इस वक्त मैं मौजूद हूं। राम की पैड़ी, सरयू की अविरल धारा यहाँ पर भी बहती है और दूसरी तरफ भी घाट है। यहाँ पर सवा लाख दिए जलाए जाएंगे। दियों को बिछा दिया गया है, बाती लगा दी गई है, उसमें तेल डाल दिया गया है। जैसे ही अंधेरा होगा वैसे ही ये दीप प्रज्वलित हो जाएंगे और इस दीपों का प्रज्वलन ये बताएगा कि रामोत्सव पूरी अयोध्या में हो रहा है। उनके राम, उनके आराध्य आ चुके हैं और साउंड यहाँ पर चेक हो रहा है। जैसे जैसे अंधेरा होगा लेजर शो भी होगा। और हमारे साथ में आनंद जी है। आनंद जी, जो छवि हमने देखी थी श्री राम की, वो इतनी मनमोहक थी, चाहे आप आंखें, उनकी नाक, एक बालक की मुस्कान, उस पूरी छवि को दर्शाता अगर कोई गीत आप सुनाए।
जब से हम लोगों ने रामलला के उस दिव्य छवि को देखा है, समस्त अयोध्या वासियों के मन में केवल एक ही इच्छा है कि जा करके भगवान को अपने गोद में उठा करके भर लें। भगवान की छवि कैसी है, क्या भाव है भक्तों का, तो ऐसो मन होए हो भैया, ऐसो मन होए कि उठाई लेऊं कोरवा, ऐसो मन होए कि उठाई लेऊं कोरवा, ऐसो मन होए कि उठाई लेऊं कोरवा, ऐसो मन होए कि हो बड़ी बड़ी अखियां में कजरा सोहे, बड़ी बड़ी अखियां में कजरा सोहे, ऐसो मन होए भैया, ऐसो मन होए कि निहारू चितवनिया, ऐसो मन होए कि उठाई लेऊं कोरवा, ऐसो मन होए कि उठाई लेऊं कोरवा, ऐसो मन हो।
क्या बात है, क्या बात है,
और।
बहुत खूब।